नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel GYANGANGA ALOK पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे शाला दर्पण पर प्रारंभ हुए एक नए टैब जिसके माध्यम से विद्यार्थियों की यूनिफॉर्म के पैसे डिस्ट्रीब्यूट किए जाने हैं। उस टैब का प्रारंभ हुआ है आज। उस टैब में आप किस प्रकार से काम करेंगे, किस प्रकार से डीबीटी स्कीम के तहत विद्यार्थियों को उनकी यूनिफॉर्म की सिलाई का पैसा उनके खाते में सीधे स्थानांतरित किए जाएंगे, उस प्रक्रिया को समझने के लिए वीडियो को आप अंत तक देखें। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले आपको विद्यालय लॉगिन में लॉगिन करना है। आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड इंसर्ट करके जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, आप विद्यालय के स्कूल लॉगिन डैशबोर्ड पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आपको योजनाएं का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करना है। जैसे आप योजनाओं के टैब पर क्लिक करेंगे, बहुत सारे टैब आपको नीचे खुलकर दिखाई देंगे। यहाँ आपको छात्र वर्दी डीबीटी प्रणाली, STUDENT DBT SCHEME के नाम से एक टैब दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे उसमें एक सब मेनू और खुलेगा, छात्र वर्दी डीबीटी प्रणाली के नाम से। इंग्लिश में होगा तो STUDENT UNIFORM DBT SCHEME नाम से दिखाई देगा आपको। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे एक नया टैब और दिखाई देगा आपको, ग्रीन कलर का बटन जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, STUDENT UNIFORM DBT सिस्टम पर जाएं, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप विद्यालय के बिल्कुल नए डैशबोर्ड जिसके माध्यम से आप विद्यार्थियों को डीबीटी स्कीम के तहत उनके खाते में सीधे यूनिफॉर्म सिलाई का पैसा ट्रांसफ़र करेंगे, ये जो डैशबोर्ड है वो उसी के लिए प्रारंभ किया गया है। दिखाई देगा आपको ये। यहाँ पर मेन डैशबोर्ड पर ऊपर आपको विद्यालय का नाम दिखाई देगा। विद्यालय के नाम के नीचे आपको दिखाई देगा व्यू ऑल काउंट का ऑप्शन। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डैशबोर्ड की पूरी इंफॉर्मेशन दिखाई देगी। मैं आपको एक एक इन्फॉर्मेशन के बारे में पहले बता देता हूँ, तब हम आगे उस पर चर्चा करेंगे। यहाँ आप देख रहे हैं कि सबसे पहला जो टैब दिखाई दे रहा है आपको वो है एलिजिबल स्टूडेंट्स यानी इस विद्यालय में एलिजिबल स्टूडेंट्स की संख्या कितनी है, तो 137 दिखाई गई है। उसमें से एक ने अप्लाइड कर दिया है डीबीटी स्कीम के लिए और 136 बचे हुए हैं और जिसने अप्लाई किया है उसका एक आवेदन अग्रेषित कर दिया गया है। ये पूरी सूचना यहाँ पर आपको मिल जाएगी। आपको इन सभी 137 का नाम इसमें और इसमें आना चाहिए, पेंडिंग स्टेटस जीरो होना चाहिए, तब अब हम समझेंगे कि हमारा कार्य पूरा हो चुका है। चलिए अब मैं आपको कैसे करना है ये समझा देता हूँ। इस डैशबोर्ड को देखने के बाद यहाँ पर आपको एक तीन लाइनों का एक ब्लू कलर का टैब दिखाई दे रहा होगा, मैं आपको दिखा दूं। ये देखिए, यहाँ पर इस ब्लू कलर के टैब पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर एक मेनू ओपन होगा। पहला मेनू डैशबोर्ड का, जहां से हम आए हैं, ये डैशबोर्ड ही था। यूनिफॉर्म स्टेटस के नाम से यहाँ पर एक दूसरे नंबर का टैब दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर फिर आपको तीन स्टेप में टैब दिखाई देंगे। पहला टैब है वर्दी की स्थिति, दूसरा टैब है बैंक विवरण प्राप्त करने की स्थिति और तीसरा टैब है पीओ को अग्रसित करने की स्थिति। हमें तीनों पर कार्य करना है, तीनों को पूर्ण करना है। सबसे पहले जो पहले बाय डिफॉल्ट हाईलाइटेड है वो है वर्दी की स्थिति। तो हमें गेट क्लास वाइज डाटा पर क्लिक करेंगे तो हमारे विद्यालय में जितनी भी क्लासेज हैं एक से आठ तक की वो सब ओपन हो जाएंगी। तो आप देख रहे हैं कक्षा एक से आठ तक के समस्त विद्यार्थियों की सूची यहाँ पर काउंट यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर आप देखेंगे टोटल स्टूडेंट कक्षा एक में सात हैं, सबको सातों को यूनिफॉर्म दी जा चुकी है। जन आधार ऑथेंटिकेशन उसमें छः का हुआ हुआ है और स्कूल द्वारा एक के आवेदन को अग्रेषित भी कर दिया गया है और वो पीओ को भेज दिया गया है। ये यहाँ पे स्टेटस शो हो रहा है। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि जिन विद्यार्थियों, अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि विद्यार्थियों का काउंट एक सौ सैंतीस है और अभी तक केवल यहाँ पर सात कक्षा एक के सात विद्यार्थियों को यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट दिखाई गई है यहाँ पर। अभी हम इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन जो जनाधार ऑथेंटिकेशन है एक में से केवल 102 का है। तो ये ध्यान रखिए कि डीबीटी स्कीम के तहत जो अमाउंट ट्रांसफ़र होगा केवल 102 का ही होगा। जिनका पेंडिंग है उनका आपको अतिशीघ्र करवाना होगा, अन्यथा उनके खाते में पैसा ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो यहाँ से आपको मालूम चल जाएगा कि एक जो विद्यार्थी हैं जिनको यूनिफॉर्म दी गई है उनमें से कितने एलिजिबल हैं यूनिफॉर्म का पैसा अपने खाते में प्राप्त करने के लिए। अब जब हमें ये मालूम चल गया कि हमारे पास जो काउंट है वो कितना है, कितने विद्यार्थियों को हम डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का लाभ दे सकते हैं। अब हम एक एक क्लास को ओपन करते हैं। यहाँ पर पहली क्लास का आंकड़ा मैंने पूरा किया हुआ है, इसलिए मैं सेकंड क्लास को ओपन करके आपको दिखाता हूँ। सेकंड क्लास को जैसे ही ओपन करेंगे, जैसे ही हम कक्षा दो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ कक्षा दो के विद्यार्थियों की सूची आपको दिखाई देगी। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो ये सूची आपको नीचे दिखाई देगी। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको विद्यार्थियों का नाम, पिता का नाम, मदर्स नेम, कक्षा, डीओबी, डेट ऑफ बर्थ दिखाई देगी। इनमें से आपको ने जितने विद्यार्थियों को यूनिफॉर्म दे दी है, फिजिकली दे दी है, उन के चेक बॉक्स पर आपको क्लिक करना है, ऐसे एक एक करके। और यदि सभी को दे दी है तो आप यहाँ से चेक बॉक्स पे एक साथ क्लिक कर देंगे तो सभी के चेक बॉक्स पर क्लिक हो जाएगा, यानी उनका सिलेक्शन हो जाएगा। अब नीचे आकर अपडेट क्लॉथ स्टेटस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अपडेट क्लॉथ स्टेटस पर क्लिक करेंगे, आपको uniform cloth given status successfully, यानी आपने यूनिफॉर्म के स्टेटस को अपडेट कर दिया है। इसके पश्चात आप वापस ऊपर आएंगे। वर्दी की स्थिति हमने क्लास दो की पूरी कर दी है। इस ऐसे कर कर के आपको सभी क्लासों का स्टेटस एक एक करके पहले भर लेना है। जैसे आप भरते जाएंगे, आप देख रहे हैं कि कक्षा एक में मैंने सात को एलिजिबल कर दिया है, तो यूनिफॉर्म सात को दी जा चुकी है, दिखाई दे रहा है आपको। अभी मैंने ट्वेल्थ कक्षा दो को एलिजिबल किया तो यहाँ पर चौदह में से चौदह को यहाँ पर दी जा चुकी है। अब सात में से छः का ही आधार ऑथेंटिकेशन है, तो ये ध्यान रखिएगा कि केवल छः को ही डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र हो पाएगा। जो जिसका एक का आधार ऑथेंटिकेशन नहीं है उसको डायरेक्ट बेनिफिट का लाभ नहीं मिल पाएगा। यहाँ पर चौदह में से बारह का ही ऑथेंटिकेशन है। इसी प्रकार से सभी विद्यार्थियों को जब आप स्टेटस को अप्रूव कर देंगे एक एक करके हर क्लास के, तो यहाँ पर टोटल यूनिफॉर्म गिवन का स्टेटस धीरे धीरे चेंज होता जाएगा।
मान लीजिए आपके एक सौ सैंतीस में से आपने 132 को दिया है तो यहाँ 132 ऑप्शन आ जाएगा। अब हम आगे चलते हैं। आपको अगला स्टेप बताने के लिए बैंक विवरण प्राप्त करें, इस पर क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर एक विद्यार्थी का बैंक विवरण प्राप्त करके आपको दिखाऊंगा। जब इस पर क्लिक करेंगे तो हमने कक्षा दो के को का भी चयन किया था, तो कक्षा दो पर ही क्लिक करेंगे आपको दिखाने के लिए। कक्षा दो पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आपको जितने विद्यार्थियों का जनाधार ऑथेंटिकेट है इस कक्षा के अंदर उनकी सूची आपको नीचे दिखाई देगी। यहाँ आप देख रहे हैं कि योग्य अभ्यर्थी चौदह हैं, लेकिन चौदह में से हमने चौदह को यूनिफॉर्म तो दे दी है, उसमें से बारह के ही जनाधार ऑथेंटिकेट हैं, तो यहाँ पर केवल बारह विद्यार्थियों की सूची आपको नीचे दिखाई देगी। ये आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक से लेकर बारह तक विद्यार्थी हैं जिनके माता का नाम, पिता का नाम, विद्यार्थी का नाम यहाँ पर आंशिक रूप से ब्लर किया हुआ है पर्सनल इन्फॉर्मेशन होने के कारण से। और यहाँ पर चेकबॉक्स दिया गया है, आप चाहे तो एक साथ सबका चयन कर सकते हैं और एक साथ नहीं करना चाहते हैं तो एक एक करके भी आप बैंक डिटेल को अपडेट कर सकते हैं। मैं आपको एक विद्यार्थी की बैंक डिटेल अपडेट करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जैसे मैंने चेकबॉक्स पर क्लिक किया, ये चेकबॉक्स पर क्लिक किया और चेकबॉक्स पर क्लिक करने के बाद फीच बैंक डिटेल पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बैंक डिटेल इस कॉलम में बैंक डिटेल, अकाउंट नंबर, इस कॉलम में आईएफएससी कोड, इस कॉलम में आईएससी, आईएफएससी कोड की स्थिति दिखाई देगी। चलिए देखते हैं। मैं यहाँ पर इसको फीच कर रहा हूँ तो आप देखेंगे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुकी है और मैसेज मिल रहा है student identification status updated successfully. Okay के बटन को आप प्रेस कर देंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो विद्यार्थी जिसका अप्रूव हुआ है उसका नाम यहाँ पर आ गया, लेकिन पहले वो पट्टी वाइट थी, अब ग्रीन हो चुकी है, यानी अप्रूवल हो चुका है इसका। यहाँ पर उसके पिता का नाम, यहाँ पर उसकी माता का नाम आ चुका है और यहाँ आपको ब्लर किया हुआ है मोबाइल बैंक अकाउंट नंबर और बैंक का आईएफएससी कोड आपको यहाँ दिखाई देने लग जाएगा और आईएफएससी कोड बैंक द्वारा अप्रूव हो चुका है, ये स्थिति यहाँ पर दिखाई देगी। तो ये हमने बैंक डिटेल यहाँ पर अप्रूव कर दी है, एक विद्यार्थी की मैंने आपको करके दिखा दी है। इसी प्रकार से सभी विद्यार्थियों की आपको डिटेल को अप्रूव करना है। अब हम वापस ऊपर चलते हैं। पहला स्टेप हमने पूरा कर लिया, वर्दी की स्थिति। दूसरा स्टेप बैंक विवरण प्राप्त करने की स्थिति। अब तीसरा और अंतिम चरण है पीओ को अग्रेषित करना। जो हमने आवेदन अभी पूरा किया है उसको हमारे पंचायत प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी को प्रेषित करना है। तो इस स्टेप को सेलेक्ट करेंगे।
जैसे ही इसको सेलेक्ट करेंगे ये वाला टैब अब हाईलाइटेड हो जाएगा और गेट क्लास वाइज डाटा पर क्लिक करेंगे। तो अभी मैंने आपके सामने कक्षा दो के एक विद्यार्थी का भरा था, तो यहाँ पर आपको उस विद्यार्थी की सूचना मिल जाएगी। विद्यार्थियों की संख्या चौदह थी, चौदह में से बारह के आधार ऑथेंटिकेट, जनाधार ऑथेंटिकेटेड है, एक को एक का फॉर्म अभी हमने अप्लाई किया है। पीओ को फॉरवर्ड करने की स्थिति ज़ीरो है और यहाँ पर एक बटन दिखाई दे रहा है व्यू लिस्ट का, यानी यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो जो आवेदन आपको प्राप्त हुआ है उसकी सूचना आपको यहाँ से मिलेगी। उसको यहाँ पर आप एक बार चेक कर लें। तो यहाँ पर आपको नीचे बहुत सारे विद्यार्थियों की सूची दिखाई देगी जो कि पूरे क्षेत्र के विद्यार्थी हैं। आपको इसको देखकर ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, ये पूरे ब्लॉक के कक्षा दो के विद्यार्थी हैं की सूची है। अब यहाँ पर आपको फॉरवर्ड का ऑप्शन मिलता है, फॉरवर्ड टू पीओ। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो जीरो नंबर दिखाई दे रहा है उसके स्थान पर एक आ जाएगा। हम इसको फॉरवर्ड करते हैं पीओ को, पीओ को फॉरवर्ड करेंगे तो देखिए क्या होता है, student successfully forward to PO nodal. अब जैसे ही वहाँ पर हमने फॉरवर्ड किया, यहाँ से फॉरवर्ड का बटन गायब हो चुका है और फॉरवर्ड टू पीओ में जो संख्या जीरो आ रही थी वो, वो अब एक हो चुकी है। तो ये एक तीनों स्टेप्स को पूरा करने की पूरी प्रक्रिया मैंने आपको समझा दी है। वर्दी की स्थिति को कैसे अपडेट करेंगे, बैंक विवरण को कैसे प्राप्त करेंगे और पीओ को कैसे अग्रसित करेंगे, ये हमने इस वीडियो के अंदर सीख लिया है। अब वापस यहाँ देखते हैं तो हमने डैशबोर्ड देख लिया, यूनिफॉर्म स्टेटस देख लिया, फॉरवर्ड टू पीओ का जो ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर वही स्थिति वापस दिखाई देगी, यानी हमने तीसरा स्टेप भी पूरा कर लिया है। अब उपयोगकर्ता पुस्तिका, विभाग दस्तावेज, लॉग आउट, ये अभी हमारे किसी काम के नहीं है। यहाँ पर उपयोगकर्ता के लिए निर्देश हैं जो आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पर एक फाइल डाउनलोड हो जाएगी जिसके को आप देखकर यदि कोई समस्या आती है तो आप उसको पूरा कर सकते हैं। अब हम यहाँ से बाहर चलते हैं। तो हमारा काम यहाँ से समाप्त हो चुका है। जब हम सभी को ऐसे सेलेक्ट कर देंगे तो सारी एप्लीकेशन पीओ के पास पहुँच जाएगी। और अब अगला कार्य जो करना है वो पीओ को करना है, जिसकी प्रक्रिया हम अगले वीडियो में समझेंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित होगा और यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।